हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Priyanka learning Classes में। आज का टॉपिक है जितने सारे चर्चा में रहे आईआईटी इंस्टीट्यूट्स, उसके बारे में हम लोग देखते हैं, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना है। कोरोना काल में काफ़ी चर्चा में रहे थे आईआईटी इंस्टीट्यूट। तो चलिए हम लोग देखते हैं इस रिलेटेड क्वेश्चन, ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन ना छूटे। ये सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस आईआईटी के द्वारा आई मेडिक मेडिक्स टेलीमेडिसिन टेक्नोलॉजी लॉन्च की गई है? तो आईआईटी खड़गपुर। इसकी व्याख्या देखिए, इस टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर का विकास कोविड नाइन्टीन से बचाव हेतु किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी भी भी आई है, किस आईआईटी की संस्थान ने बहुउपयोगी माइक्रोप्रोसेसर मौसिक को निर्मित किया है? तो आईआईटी मद्रास। इसकी व्याख्या है, इस नए माइक्रोप्रोसेसर चिप का नाम मौसिक रखा गया है। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने हाल ही में अद्वितीय यूबीजी वन आधारित कक्ष कीटाणु शोधन उपकरण विकसित करने का दावा किया है? तो आईआईटी रोपड़। इसकी व्याख्या देखें, यह उपकरण विषाणु एवं बैक्टीरिया को निष्क्रिय करने के लिए यूवीसी विकिरणों यूवीसी रेडिएशन के कीटाणुनाशक प्रभाव का उपयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अल्प लागत कोविड नाइन्टीन परीक्षण टेस्ट कोरोस्पोर विकसित की है तो आईआईटी दिल्ली ने की है। इसकी व्याख्या हम लोग देखें, यह किट आईआईटी दिल्ली द्वारा विकसित है। इस प्रकार यह कोविड नाइन्टीन जांच पद्धति विकसित करने वाला पहला शैक्षणिक संस्थान बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। तो क्वेश्चन है, किस संस्थान ने शारीरिक और मानसिक रूप से अक्षम लोगों के लिए आंखों की पुतली से चलने वाला कंप्यूटर विकसित किया है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु। इसकी व्याख्या है, इस कंप्यूटर विशेष तौर पर ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है जो अपने अंगों पर नियंत्रण नहीं रख पाते और बोलने के में भी सक्षम नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, किस प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित ड्रोन को विकसित किया गया है जो अवांछीय अवांछित ड्रोन का मुकाबला करने में सक्षम है? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। इसकी व्याख्या है, इंटरनेट नियंत्रित इस ड्रोन के एक समूह की तैनाती हो सकती है जिससे लोग ड्रोन, वाहन एवं अन्य वस्तुओं को पता लगा सकता है और उन्हें ट्रैक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस आईआईटी ने कोरोना संक्रमित लोगों पर नजर रखने हेतु क्वारंटाइन ऐप विकसित किया है? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे। इसकी व्याख्या है, इस एप्लीकेशन का मकसद अधिकारियों या प्रशासक को क्वारंटाइन में रह रहे लोगों को ट्रैक करने और बीमारी के प्रसार को रोकने में मदद करना है। नेक्स्ट है, स्मार्टफोन ऑपरेट हैंडी अल्ट्रावायलेट कीटाणु शोधक हेल्पर शुद्ध नामक एक अल्ट्रावायलेट यूवी सैनिटाइजिंग डिवाइस विकसित किया है तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर। इसकी व्याख्या है, शुद्ध को अस्पतालों होटलों, मॉल, कार्यालयों और स्कूलों जैसे सबसे ज़्यादा जोखिम भरे स्थानों पर कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने में सहायक सहायक हो सकता है। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने कुल बॉडी सैनिटाइजेशन डिवाइस विकसित किया है? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बीएचयू। इसकी व्याख्या है, वाराणसी काशी हिंदू विश्वविद्यालय के आईआईटी विभाग आईआईटी बीएचयू ने कोविड 19 से निपटने के लिए एक अनोखी डिवाइस तैयार की है। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने integrated road accident database IRAD project launch किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास। इसकी व्याख्या है, प्रोजेक्ट के तहत एक्सीडेंट स्थल के संबंध में जानकारी एकत्रित की जाएगी। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने एआईआर स्कैनर लॉन्च किया है? तो इसकी व्याख्या होगा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान बॉम्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस आईआईटी ने प्राण वायु वेंटिलेटर लॉन्च किया है? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रुड़की। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने कोविड ऐप डायग्नोसिस परीक्षण लॉन्च किया है? तो इसका आंसर होगा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान खड़गपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन नाइन्टीन मरीजों की मदद हेतु विशेष रूप से निर्मित रोबोट भारती का ऑनलाइन शुभारंभ किया है? तो छत्तीसगढ़। इसकी व्याख्या है, छत्तीसगढ़ की राज्यपाल अनुसुईया उइके ने अस्पताल में उपचार करा रहे कोविड नाइन्टीन मरीजों की मदद हेतु विशेष रूप से निर्मित रोबोट भारती का ऑनलाइन शुभारंभ किया है। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने श्वासनर वेंटिलेशन उपकरण का लॉन्च किया है? तो ट्रिपल आईआईटी भुवनेश्वर। इसकी व्याख्या है, ये अपनी तरह का पहला वेंटिलेटर वेंटिलेशन डिवाइस है जो रोगियों को आसानी से सांस लेने में सहायता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस आईआईटी ने संस्कृत में शास्त्रीय वैज्ञानिक ग्रंथ पढ़ाने के लिए अपनी तरह का एक कोर्स शुरू किया है? तो आईआईटी इंदौर। इसकी व्याख्या है, आईआईटी इंदौर ने लगभग एक हज़ार साल पहले भास्कराचार्य के गणितीय ग्रंथ लीलावती के साथ शुरू करते हुए संस्कृत में छात्रों को शास्त्रीय वैज्ञानिक पाठ पढ़ाने के लिए एक तरह का एक पाठ्यक्रम पेश किया है। नेक्स्ट है, किस आईआईटी ने स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज के तहत शक्ति माइक्रो प्रोसेसर विकसित किया है? तो आईआईटी मद्रास। इसकी व्याख्या हम लोग देखें तो ये दो तरह का, दो तरह का है, ये दो तरह का चिप किया गया है, जैसे कि माइक्रो प्रोसेसर शक्ति बत्तीस बिट का है और वेगा चौंतीस, चौंसठ बिट का, आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत। पहला है आईआईटी मद्रास, दूसरा CSAT centre for development of advance computing. Next है, हाल ही में किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए कम लागत वाली जांच मुक्त वास्तविक समय पीसीआर डायग्नोसिस किट विकसित की है? तो आईआईटी दिल्ली। नेक्स्ट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, Atal ranking A I R A R I I A दो हज़ार बीस में किस आईआईटी ने टॉप किया है? तो आईआईटी मद्रास ने। इसकी व्याख्या हम लोग देखिए, A R I I A Atal ranking of institution of innovation achievements.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोविड बीप किस आईआईटी ने विकसित किया है? तो हैदराबाद। नेक्स्ट है, भारत, इसकी व्याख्या है, भारत का पहला स्वदेशी किफ़ायती एवं और वायरलेस ऐप है जो कोविड नाइन्टीन मरीजों के शारीरिक मापदंडों की निगरानी प्रणाली है। नेक्स्ट है, नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क 2020 में किस आईआईटी ने ओवरऑल कैटेगरी में टॉप किया है? तो आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हमेशा कोरोना काल में ये चर्चा में रहा है, इसलिए इसे अलग से करवाया गया है ताकि कोई कन्फ्यूजन न रहे और वीडियो को एक दो बार सुन ले ताकि आपका रिवीजन हो जाए और कोई क्वेश्चन एग्जाम में न छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.